नमस्कार सभी को, मैं doctor Neha, practising doctor at Bharat homeopathy. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे स्कैल्प सोरियासिस के लिए सबसे अच्छा ऑयल कौन सा माना जाता है। इस वीडियो को आगे शुरू करने से पहले मैं पेशेंट्स को एक इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। जब तक पेशेंट को पता चलता है कि वो स्कैल्प सोरियासिस का केस है, उस बात को थोड़ा वक्त हो चुका होता है, क्योंकि शुरुआत में पेशेंट को ये लगता है कि उसका जो सोरियासिस है वो सोरियासिस नहीं है, रादर एक dandruff का केस है। तो पेशेंट कई साल, कुछ शुरुआत के महीने इसी चीज़ में व्यर्थ कर देता है, एंटी dandruff शैम्पू यूज़ करके या एंटी dandruff ट्रीटमेंट कई समय तक यूज़ करने पर। फाइनली पेशेंट जब डॉक्टर को विजिट करता है तो उसे रियलाइज़ होता है कि ये स्कैल्प सोरियासिस का केस है। अगर आपको पता चल गया है कि ये स्कैल्प सोरियासिस है, नॉर्मल dandruff नहीं है, तो आपको कौन सा ऑयल इस्तेमाल करना है, आज इस वीडियो में मैं आपको यही इन्फॉर्मेशन दूंगी। coconut ऑयल सबसे अच्छा ऑयल कंसिडर किया जाता है। coconut ऑयल में नेचुरली ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिससे आपका flakes, आपकी ड्राइनेस, आपकी इचिनेस, ये सारी चीज़ें कम होंगी। आप coconut ऑयल को एक दिन में तीन से चार बार भी लगा सकते हैं। जितनी बार आपको महसूस होता है कि मुझे ड्राइनेस फील हो रही है, उतनी बार आप coconut ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हो। अगर उसके साथ आपके स्कैल्प सोरियासिस में आपको बहुत ज़्यादा लालपन है, खुजलाहट हो रही है, खुजलाहट के साथ ब्लीडिंग हो जाती है, ऐसे में आप coconut ऑयल में कपूर मिक्स करके यूज़ करिए, उससे आपको काफ़ी राहत मिलेगी। ये आपको शुरुआत के एक डेढ़ महीना ही इस्तेमाल करना है। एक बार आपका एक्टिव इन्फ्लेमेशन कम हो जाए, यानी बहुत ज़्यादा खुजलाहट, flakes उतर गए हैं, ये सारी चीज़ें कम हो गई है, तो आप कपूर मिक्स करना बंद कर सकते हो। इसी के साथ साथ आप coconut ऑयल में नीम का रस इस्तेमाल कर सकते हो। नीम के रस में एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होती है, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है। एक्टिव इन्फ्लेमेशन में ये बहुत अच्छा काम करता है। तो आप coconut ऑयल को इन सारे तरीकों से इस्तेमाल कर सकते हो। अब मान लीजिए आपको coconut ऑयल यूज़ करते हुए काफ़ी समय हो गया है, एक डेढ़ महीना, दो महीना हो गया। अब आपको लग रहा है कि इसके अलावा अब मुझे एक और ऑयल की ज़रूरत है जिससे मुझे आराम मिले, तो आप olive ऑयल यानी जैतून के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैतून के तेल में विटामिन ई और ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स पाए जाते हैं। ये दोनों ही चीज़ें बहुत अच्छे मॉइस्चराइज़र की तरह काम करती हैं और जो भी आपके flakes होते हैं उसको लूज करती है। तो आप जैतून का तेल एक दिन छोड़ के एक दिन लगा सकते हो। अगर आपको ज़्यादा तकलीफ है तो आप रोज़ाना भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा भी एक और ऑयल होता है जो ऐसे केसेस में काफ़ी अच्छा कंसिडर किया जाता है, वो है अरंडी का तेल यानी castor oil.
Castor oil बहुत आसानी से आपकी स्कैल्प की त्वचा में एब्जॉर्ब नहीं होता है, तो castor oil को आपको किसी न किसी और ऑयल में मिक्स करके लगाना है। जैसे आप coconut ऑयल यानी नारियल का तेल यूज़ कर सकते हैं या आप olive ऑयल भी उसमें मिक्स कर सकते हैं। अगर आपको कंफ्यूजन है, आप घर बैठे हैं, अभी तक डायग्नोस नहीं हुआ है कि ये स्कैल्प सोरायसिस है, ये नॉर्मल फंगल है या dandruff है, तो आप कोशिश करिए पहला जो आप ऑयल यूज़ करें वो castor oil यूज़ करें, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। इसके बाद भी आप कोई जानकारी लेना चाहते हैं, कोई आप ऑयल यूज़ करते हैं और आप पूछना चाहते हैं कि ये सही है या नहीं है आपके केस में, तो आप हमारी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं and we will be there to help you. Thank you.